Welcome to exam Tak. आज है 21 मार्च और 21 मार्च 2022 के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन हम लोग इस वीडियो में करने वाले हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। पहला क्वेश्चन कौन सा है? हाल ही में किसने भारत का पहला ग्रीन हाइड्रोजन फ्यूल सेल जो है ईवी इलेक्ट्रिक व्हीकल मतलब है, और ये है टोयोटा कंपनी का जिसका नाम रखा है मिराई, इसको किसने लॉन्च किया है? नितिन गडकरी साहब ने लॉन्च किया है। आपको कुछ समझ में नहीं आया होगा, एक्चुअल में मैं बताता हूँ। ग्रीन हाइड्रोजन आधारित गाड़ियों को बढ़ावा देने के लिए ये भारत का पहला एक तरह से इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल होगा जो कि जापान की टोयोटा कंपनी ने बनाया है, जिसका नाम रखा है मिराई। ठीक है, अब समझ में आ गया। मिराई एक जो है ब्रांड का नाम होगा और उस ब्रांड ये कौन सी कंपनी का है तो टोयोटा कंपनी का है। और ये ग्रीन हाइड्रोजन फ्यूल सेल आधारित जो है इलेक्ट्रिक व्हीकल होगा जो आने वाले टाइम हमारा फ्यूचर है, क्योंकि दो हज़ार सैंतालीस तक हमने ये भी टारगेट रखा है कि ऊर्जा मुक्त मतलब ऊर्जा में आत्मनिर्भर बन जाएंगे। दो हज़ार सत्तर तक हमने जीरो परसेंट कार्बन एमिशन का भी टारगेट रखा हुआ है। सो नितिन गडकरी हमारे हाईवे ट्रांसपोर्ट हाँ मिनिस्टर साहब जो हैं, इन्होंने इसका उद्घाटन किया है, ये आपको याद रखना। अच्छा, जो बड़ी बड़ी कंपनियां होती हैं इनके देश आपको याद रहना चाहिए। जैसे टोयोटा है तो ये किसकी है? जापान की है। जैसे हुंडई हो गई तो हुंडई जो है साउथ कोरिया की है, आजकल बहुत ज़्यादा चर्चाओं में थी हुंडई कंपनी। इसके अलावा जो भी कंपनी है आपको इनके देश जो है रेस्पेक्टिव देश आपको याद होने चाहिए, ठीक है। एंड इसके अलावा अगर बात करें आरपी सिंह, ये कौन है अभी? ऊर्जा मंत्री है, ठीक है, याद रखना। मनसुख मांडविया साहब स्वास्थ्य मंत्री हैं और राजनाथ सिंह रक्षा मंत्री हैं। सारे के सारे कैबिनेट की लिस्ट जो है मैंने अपडेट करके EXAM TAK की वेबसाइट पर डाल दी है, तो जाके सर्च कर लेना EXAM TAK की वेबसाइट पर कैबिनेट, तो आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट है ऑर्डिनेंस फैक्ट्री डे, ये कब मनाया जाता है? तो इंपॉर्टेंट है, एटीन्थ मार्च को मनाया जाता है। सर जी अब क्यों मना रहे हैं? क्योंकि अब तो ये रहा भी नहीं, इसीलिए थोड़ा सा चर्चा में है, क्योंकि ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड आपको पता होगा एक अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस के बाद इसको जो है मतलब जो है भंग कर दिया गया। तो इस कारण से जो है आपको पूछा जा सकता है कि इसका डे कब मनाया जाता था। काफ़ी ज़्यादा ओल्ड था, इसको भारत का जो है फोर्थ Defence मतलब जो है कहा जाता था, आर्मी नेवी एयरफोर्स के बाद में, क्योंकि वैसे ये कोई इनकी एक्टिव आर्मी नहीं थी, लेकिन ये सभी तीनों सेनाओं के लिए जो है हथियारों का काम करती थी, चाहे वो वेपन्स हो, आर्टिलरी हो, या फिर उनके लिए जो ड्रेसेज हैं, हेलमेट्स हैं, हर तरह की चीज़ जो है ओ एफ जो है ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड ये बनाया करती थी।
और बाकायदा यूपीएससी में इसकी एक से सर्विस भी हुआ करती थी आईएएस आईपीएस की तरह, तो काफ़ी बड़ा था अपने आप में। इसको भी केंद्र सरकार ने क्या किया 2021 में, इसको सात अलग अलग पीएसयूज में बदल दिया गया है, जो 100% गवर्नमेंट ओन कंपनीज होगी। एंड एक्चुअल में जो है ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड के बहुत सारे काम थे, तो उन्हीं काम को अलग अलग करके अब सात अलग अलग कंपनी, एक कंपनी को सिर्फ एक ही काम करना है। तो इस तरह से जो है इन्होंने अलग अलग काम किया है, ये आपको याद रखना। 18 मार्च को मनाया जाता है इनका दिवस। नेक्स्ट है अगर बात की जाए हाल ही में एम वी राम प्रसाद बिस्मिल सबसे बड़ा जहाज, ये क्या है? ये कोई आदमी नहीं है, मतलब अभी जो है ये आदमी नहीं है, ये एक जहाज का नाम है राम प्रसाद बिस्मिल। एंड ये सबसे बड़ा जहाज बन गया है जो गंगा नदी से ब्रह्मपुत्र में गया है। तो ये क्यों खास है? ये आने वाले टाइम में भारत और बांग्लादेश के बीच में अगर बात की जाए ट्रेड को बढ़ावा देने के लिए, साथ में भारत में भी बहुत सारी ऐसी नदियां हैं जिन पे सरकार काम कर रही है, तो उनमें वाटर ट्रांसपोर्ट को बढ़ावा देने के लिए, एंड अगर वाटर ट्रांसपोर्ट बढ़ जाता है तो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलता है जो शहर नदियों के किनारे हैं। तो ये गंगा से ब्रह्मपुत्र तक, वैसे यहाँ पर ऑलरेडी ट्रांसपोर्ट होता रहता है छोटे मोटे स्केल पर, ये अब तक का सबसे बड़ा जहाज़ जो यहाँ से गया है। एंड ये गया है हल्दिया से रवाना हुआ है कोलकाता से, एंड ये गुवाहाटी तक गया है। मैप में मैं आपको बताऊंगा ये कहाँ से कहाँ तक गया है। वैसे अगर पूछ ले नेशनल वाटरवे, ठीक है, एन एच नहीं, N W one, N W one जो है ये कहाँ से कहाँ तक है? ये है इलाहाबाद से हल्दिया तक, ये आपको याद रखना है, प्रयागराज से हल्दिया कोलकाता तक। अगर बात की जाए यहाँ पर कुछ डिटेल्स की, तो यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे 90 मीटर लंबा 26 मीटर चौड़ा ये पूरा का पूरा 15 मार्च को अगर बात की जाए गुवाहाटी के पांडु पोर्ट पर पहुंचा, जो कि हल्दिया के श्यामा प्रसाद पोर्ट से रवाना हुआ था, ठीक है। और इसमें क्या था, लोहा था, लगभग 1700 टन वजनी जो है लोहा इसमें मतलब इसको जो है ट्रांसपोर्ट किया गया। अब मैं आपको मैप बता लेता हूँ हल्दिया कहाँ पे मिलेगा। हल्दिया आप लोग कोलकाता ही मान लीजिए, यहाँ पर है कोलकाता। आप लोग सोच रहे होंगे ब्रह्मपुत्र रिवर तो ये है जो कि यहाँ से आती है एंड यहाँ से बांग्लादेश में ही इधर से चली जाती है, तो फिर इंडिया में कहाँ है, कोलकाता में तो कोई है ही नहीं। तो फिर गंगा रिवर कहाँ से है, ये है गंगा रिवर, यहाँ तक आती है, इसको कहते हैं गंगा नदी। उसके बाद ये एक और इस तरह से ट्रिब्यूटरी में चेंज हो जाती है जिसको कहते हैं हुगली रिवर, ठीक है, ये है हुगली रिवर। और आगे जाती है इसको कहते हैं पद्मा, ठीक है। तो गंगा को बांग्लादेश में क्या कहते हैं, पद्मा कहते हैं। फिर अगर बात की जाए जो ब्रह्मपुत्र आती है उसको बांग्लादेश में एंटर करने के बाद क्या कहते हैं, तो जमुना कहते हैं। जब ये दोनों मिल जाती हैं यहाँ पर, तो उसके बाद कहते हैं इनको मेघना संयुक्त रूप से, ठीक है। ये आपको नाम तीनों याद होने चाहिए किस तरीके से कहते हैं। तो एक्चुअल में अभी जो जहाज़ गया ना, ये जहाज़ गया है यहाँ से, मतलब कोलकाता हुगली से गया है, यहाँ से पूरा होते हुए जो है ये गुवाहाटी पहुँचा है। काफ़ी लंबा डिस्टेंस तय करने के बाद गुवाहाटी आसाम में पहुंचा है और बांग्लादेश के अंदर से गया है। तो ये भारत और बांग्लादेश के लिए भी एक अच्छे संकेत हैं, ये आपको याद रखना है। सारी डिटेल जो थी मैंने आपको बता दी है। नेक्स्ट अगर बात की जाए हाल ही में किस शहर में 2050 तक कार्बन उत्सर्जन जीरो का टारगेट रखा है, यानी कि कार्बन एमिशन बिल्कुल जीरो परसेंट हो जाएगा 2050 तक, और ये टारगेट रखा है मुंबई ने, हमारे शहर मुंबई ने। भारत का टारगेट कब तक है? 2070 तक, आपको याद रखना है। हमने कोप 26 में ये बात बोली थी, बट उससे 20 साल पहले ही मुंबई ने ये टारगेट रख लिया कि हम लोग कार्बन न्यूट्रल हो जाएंगे। इसके लिए बाकायदा इन्होंने काफ़ी सारे विज़न भी लॉन्च किए, जैसे 2030 तक अगर बात की जाए तो ये लोग जो है 30% अपना जो है, अ, कार्बन एमिशन कम कर देंगे, 2040 तक जो है उससे भी और अधिक कम कर देंगे। तो इस तरह से इनका कुछ टारगेट है। 2023 में यहाँ पर जो है 1200 से अधिक इलेक्ट्रिक बसेज जो है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट पूरा इलेक्ट्रिक हो जाएगा। तो काफ़ी कुछ स्टेप्स उठाने होंगे। बीएमसी मुख्य रूप से यहाँ पर काम कर रहा है, बृहद मुंबई म्यूनसिपलिटी कॉरपोरेशन। तो आपको याद रखना वैसे मोटे तौर पर कि मुंबई ने 2050 तक कार्बन न्यूट्रल का ऑप्शन रखा है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। हाल ही में महात्मा गांधी क्रीम नहीं है यार, ग्रीन ट्रायंगल, ठीक है, महात्मा गांधी ग्रीन ट्रायंगल जो है इसका उद्घाटन कहाँ पर किया है? तो ये हुआ है मेडागास्कर में। मेडागास्कर की कैपिटल में यहाँ पर ये महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि के रूप में और आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत इसका जो है उद्घाटन किया गया है। Mahatma Gandhi green triangle, green का मतलब यहाँ पर ये संदेश देना है पर्यावरण को एंड शांति को भी, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। यहाँ पर कुछ डिटेल्स हैं जो मैं आपको बता दूं। मेडागास्कर में अभी भारत के राजदूत कौन है? अभय कुमार हैं, और उन्होंने ही मेडागास्कर की राजधानी एंटानानारिवो में जो है इसका उद्घाटन किया है। मेडागास्कर आपको मैप में कहाँ पर मिलेगा? वैसे मैप मैंने शामिल किया नहीं है, बट मैं आपको मैप ऐसे ही बता लेता हूँ। ये अफ्रीका दिख रहा होगा आपको, ठीक है, मोटे मोटे तौर पर मान लीजिए। फिर यहाँ पर ये लाल सागर है एंड उसके बाद ये अरब का प्रायद्वीप होगा। तो अफ्रीका में यहाँ पर जो है ना साइड में आपको इस तरह से दिख रहा होगा, ये एक आइलैंड आपको मैप में हमेशा से दिखा होगा, कभी देख लेना टाइम मिले तो। यही है मेडागास्कर, आपको याद रखना, ठीक है। ये मेडागास्कर है। भारत और मेडागास्कर ने काफ़ी कुछ समझौते वगैरह भी किए हैं पिछले टाइम में। एंड यहाँ पर भारत ने अकाल से लड़ने के लिए जो है राहत भी भेजी थी। तो ये मेडागास्कर कहाँ पर है? ये है हिंद महासागर में, ठीक है, हिंद महासागर में। लेकिन किस महाद्वीप में है? तो अफ्रीका महाद्वीप में। इसके ऊपर मिलेंगे यहाँ पर सेशल्स मिलेगा, मॉरिशस भी यहीं पर है। तो ये सब भी जो अगर बात की जाए तो यहाँ पर अफ्रीका कॉन्टिनेंट में आते हैं। और ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट में लगभग 54 कंट्रीज है, ऊपर की साइड में सहारा है एंड अफ्रीका कॉन्टिनेंट ही एकमात्र ऐसा महाद्वीप है जहाँ से तीनों रेखाएं गुजरती है। कौन सी? ऊपर से गुजरती है कर्क रेखा, फिर बीच में भूमध्य रेखा और नीचे से मकर रेखा। ये सब मैं आपको वर्ल्ड ज्योग्राफी में पढ़ाऊंगा। अभी मुझे भी टाइम ही नहीं मिल रहा है, मैं क्या ही करूं, बट हाँ बहुत जल्दी मैं कोशिश कर रहा हूं अभी 2.0 पर वापस से नए नए वीडियोस लाने की। तो ये मैंने आपको I hope कि बिना मैप के भी मैप से समझा दिया है। अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। हाल ही में प्यूर्टो रिको में आयोजित मिस वर्ल्ड के सत्तरवें संस्करण को किसने जीता? It is a very very important question, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ से क्वेश्चन बहुत सारे, पिछली बार जो S B I P O का एग्जाम हुआ था वहाँ पर अभी पूछा गया था जो हरनाज संधू मिस यूनिवर्स बनी थी, वहाँ पर कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे थे, इसका एडिशन कौन सा है, साथ में ये कहाँ पर हुआ है, इसीलिए आपको काफ़ी सारी डिटेल्स मैं आपको बताऊंगा, कुछ भी नहीं छोड़ेंगे। सबसे पहले तो आपको याद रखना है मिस वर्ल्ड कौन बनी है, कैरोलिना बिलावस्का। SSC में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि मिस वर्ल्ड कौन बनी है, कैरोलिना बिलावस्का। एंड किस देश के हैं? सो पोलैंड देश के हैं। पोलैंड बहुत चर्चा में आजकल, क्यों चर्चा में? क्योंकि ये जस्ट यूक्रेन के बॉर्डर के पास में। पोलैंड की कैपिटल क्या मिलेगी आपको? वार्सा पोलैंड की कैपिटल मिलेगी, आपको याद रखना है। एंड ये कैरोलिना बिलावस्का जो है पोलैंड की ही है। सेकंड नंबर पर कौन रही है? श्री सैनी रही है। श्री सैनी जो है ये इंपॉर्टेंट याद रखना, भारतीय मूल की है, लेकिन ये किस देश से आई? यूएस से आई, ठीक है। तो इस इवेंट में यूएस की तरफ से थी, लेकिन हाँ भारतीय मूल की थी, नाम से भी आपको पता चल जाएगा श्री सैनी। फिर नेक्स्ट अगर बात की है कि भारत की तरफ से इस इवेंट में किसने पार्टिसिपेट किया, सो, अ, मनासा वाराणसी, आपको पता होगा, आपने सुना ही होगा। तो इन्होंने जो है भारत की तरफ से प्रतिनिधित्व किया। टॉप थर्टीन के आसपास में ये रही थी, तो काफ़ी दूर रह गई अवार्ड से तो। और हरनाज संधू आपको क्या याद रखना है, ये बनी थी मिस यूनिवर्स, ठीक है, इस साल की है 2021 की। तो हरनाज संधू मिस यूनिवर्स बनी है, इजराइल में ये इवेंट आयोजित हुआ था। और ये अभी जो है प्यूर्टो रिको कहाँ पर है, ये लैटिन अमेरिका में एक देश है और इसका सत्तरवां एडिशन यहाँ पर हुआ है, आपको याद रखना। फिफ्टी वन से I think start हुआ है मिस वर्ल्ड। एंड नेक्स्ट अगर बात की जाए यहाँ पर, एंड एक्चुअल में मिस वर्ल्ड में जो है ना यूके के कंपनीज जो है पार्टिसिपेट, इनका जो है शेयर रहता है, और जो यूनिवर्स होता है उसमें यूएस के रहते हैं। अगर बात की जाए पोलैंड की कैरोलिना बिलावस्का ने मिस वर्ल्ड 2021 का खिताब जीता। 2019 में कौस ने जीता था, टोनी एन सिंह ने जीता था, उन्होंने इसको ताज पहनाया। और अगर बात की जाए सेवेंटी एडिशन था ये, और यहाँ पर यूक्रेन वॉर का कुछ इवेंट हुआ था, जैसे जो टोनी एन सिंह है उन्होंने the prayer नाम से यूक्रेन के लोगों के लिए एकजुटता का मैसेज दिया था। वैसे ये इंपॉर्टेंट नहीं है। और ये आपको याद रखना, Femina Miss India World 2020 पूछ ले कि कौन बनी थी, तो मनासा वाराणसी बनी थी, जिन्होंने यहाँ पर प्रतिनिधित्व भी किया था। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। हाल ही में जारी ह्यूरन ग्लोबल रिच लिस्ट में टॉप पर कौन है? एलॉन मस्क टॉप पे हैं, जेफ बेजोस सेकंड पे हैं, बर्नार्ड अर्नोल्ट थर्ड पे हैं और बिल गेट्स जो है फोर्थ नंबर पे हैं। भारत तीसरा सबसे बड़ा अरबपतियों वाला देश है इस लिस्ट में, ठीक है। एंड अगर बात की जाए इसके अलावा तो भारत के टॉप कौन है? नाइन्थ नंबर पर रहे हैं मुकेश अंबानी इस लिस्ट के अनुसार 103 बिलियन डॉलर के साथ में। यहाँ पर कुछ टॉप की लिस्ट देख लीजिए, टॉप फाइव की। वैसे इंपॉर्टेंट तो टॉप वन ही है, Elon Musk, Tesla and SpaceX दोनों कंपनी 205 बिलियन डॉलर है। जेफ बेजोस अमेजोन के एंड 188 बिलियन डॉलर, फिर बर्नार्ड अर्नोल्ट 153, बिल गेट्स माइक्रोसॉफ्ट के 124 बिलियन डॉलर। तो ये आपको तो देख पाएंगे। अब आप लोगों के लिए आज का क्वेश्चन है कि पंजाब के नए चीफ मिनिस्टर कौन बन चुके हैं। वैसे पंजाब का पूरा कैबिनेट जो 10 मंत्री है, अगर कोई स्पेशली पंजाब एग्जाम के लिए तैयारी करें तो हमने EXAM TAK की वेबसाइट पर लिस्ट डाल रखी है, जाकर पढ़ लेना, गूगल पे सर्च कर लेना EXAM TAK, आपको वेबसाइट मिल जाएगी, वहाँ पर आपको Current Affairs वाले सेक्शन में मिल जाएगा। तो यही था आज का वीडियो। जय हिंद, जय भारत।